नमस्कार दोस्तों, NIFTY चैनल पे आप सबका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, हम इस बार फिर से मिस कर गए एक बड़ी रैली जो कि कल रात को डाउ फ्यूचर में आई। डाउ फ्यूचर ने कल 32,490, जो कि मैंने वो जो रेजिस्टेंस में बोल रहा था बार बार कि 31,600 के ऊपर जब गया था डाउ फ्यूचर, तो मैंने कहा था कि 32,490 की ओर जाएगा ये, तो उसको ये क्रॉस कर गया। अब क्रॉस करने के बाद, ये थोड़ा सा मैं इसे ठीक कर देता हूँ, क्रॉस करने के बाद ये चले गया 33,065 के आसपास, जो कि उसका अलग नया रेजिस्टेंस है। अब देखिए प्रॉब्लम कितनी आ रही है। बार बार सेबी से डिमांड की जा रही है कि आप इसका टाइम बढ़ाइए, और अगर मान लीजिए NIFTY फ्यूचर हमारा चलता होता तो हम सब कितना कमाते, हम कितना प्रॉफिट लेते। ये एक सोचने वाली बात है कि जब ये three thirty two thousand five hundred के ऊपर निकला तो एक फ्रेश ब्रेकआउट आया, और उसका इस्तेमाल किसने किया? सिंगापुर NIFTY वालों ने। तो सिंगापुर NIFTY ने काफ़ी अच्छा उछाल आया और वो कहाँ गई? 18,030 तक, और हम वहीं के वहीं। अब होगा क्या, मैं आपको बताता हूँ क्या होगा। ये देखिए हमारे साथ होता क्या है। अब जब ये क्या होगा, ये सुबह सुबह जब खुलेगा, ये खुल जाएगा 33,064 के बाद। खुल के इसमें रेजिस्टेंस है, नेचुरली प्रॉफिट बुकिंग आएगी। ये रेजिस्टेंस है, क्यों है रेजिस्टेंस? ये देखिए बार बार यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आई हुई है, यहाँ से पहले भी, तो यहाँ पे फिर से प्रॉफिट बुकिंग आएगी और हमारे जैसे उस टाइम ये रेड में होगा, और जब हमारी NIFTY खुलेगी तो वहाँ प्रेशर पड़ जाएगा, तो हम फिर से फिर वहीं के वहीं सत्रह आठ सौ के नीचे के नीचे वहीं ढाक के तीन पाँच। तो ये सारा कुछ हमारे साथ हो रहा है। ये एक दिन से नहीं, पिछले चार पाँच दिन हो गए। सिंग-, सिंगापुर NIFTY में जो लोग ट्रेड करें वो खूब कमा रहे हैं। आपको याद होगा कि दिवाली वाले दिन भी seventeen thousand nine fifty, nine sixty तक चलेगी थी, और हम फिर वहीं के वहीं सत्रह आठ सौ के नीचे वहीं धक्के खाते रह गए। क्यों धक्के खाते रह जाते हैं हम यहाँ पे? क्योंकि डाउ जब भागता है वो रात को भागता है और सुबह तक वो रेजिस्टेंस आ चुका होता है, प्रॉफिट बुकिंग वाला लेवल आ चुका होता है, तो वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती है। <laughs> तो इसलिए जब उनके प्रॉफिट बुकिंग आती है वो माइनस चल रहा होता है, और हम फिर उन्हें देख देख के हम भी वहीं के वहीं फ्लैट से रह जाते हैं। हम देखते रह जाते हैं कि ये हो क्या गया। मतलब हम बहुत कुछ मिस करते हैं। पूरे वर्ल्ड में अगर देखा जाए, जाए तो सभी इंडेक्स लगभग लगभग अठारह घंटे, अठारह घंटे चलते हैं और सिर्फ छः घंटे ही क्लोज होते हैं। और मैं आपको ये भी बता दूं कि डाउ फ्यूचर रात को साढ़े तीन बजे क्लोज होता है और सुबह साढ़े पाँच बजे ये स्टार्ट हो जाता है। और जो हमा-, जो हमारा सिंगापुर NIFTY है वो क्लोज होता है ढाई बजे, पौने तीन के आसपास, और सुबह साढ़े छः बजे स्टार्ट हो जाता है। मतलब वो सिर्फ तीन से चार घंटे ही बंद होता है ज़्यादा से ज़्यादा, वो तो बीस घंटे चलता है। और हैंग सेंग बता दूं, हैंग सेंग और ये सारे निकई, ये भी डाउ फ्यूचर के बराबर ही चलते हैं, जितना वो चलते हैं उतना ये चलते हैं। मतलब सिर्फ दिन में सिर्फ दो घंटे क्लोज होता है और बाईस घंटे चलते हैं ये इंडेक्स। पर हम हम वहीं छः घंटे की ट्रेडिंग और उसमें ही सारा कुछ करना है और उसमें ही अंदाजे लगाने हैं साढ़े तीन से पहले कि होना क्या और क्या नहीं होना। और कल देखिए, कल हमारी मार्केट नेगेटिव क्लोज हुई। क्यों हुई? क्योंकि ये देखिए उस टाइम डाउ फ्यूचर रेजिस्टेंस पे था, यहाँ था, ये देखिए thirty two thousand two seventy एक बड़ा रेजिस्टेंस, उसके ऊपर एक और बड़ा resistance thirty two thousand four ninety. तो हमारी मार्केट कैसे अप क्लोज होती? तो नेचुरली था कि हमारी हमारी मार्केट काफ़ी नेगेटिविटी में क्लोज हुई है, कोई पॉजिटिव जरूर थी। ये ज़रूर है कि NIFTY आपको दिखाई देता होगा कि प्लस में क्लोज हो गया, नहीं, NIFTY काफ़ी डाउन क्लोज हुआ है। क्यों? ये देखिए इसका हाई देखिए, NIFTY का, NIFTY का हाई है seventeen thousand eight thirty eight, close हुआ है seventeen thousand seven eighty पे, मतलब कितना, लगभग सिक्सटी पॉइंट डाउन क्लोज हुआ है। तो ये एक कोई अच्छी बात नहीं है कि हम पीछे, इस यही कारण ही हम काफ़ी पीछे रह जाते हैं। और कई बार जब तभी सिर्फ छः घंटे की ट्रेडिंग की वजह से जब रैली आती है तो वो दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ पॉइंट की आ जाती है कि बंदे को समझने में इतना टाइम लगता है आम आदमी को कि अब रैली आ गई। तो इस तरह से हमारी मार्केट में अभी इतना मज़ा नहीं रहता। तो आइए अब हम आते हैं कि अब हमने करना क्या है। और देखिए दिख ही रहा है कि गैप अप ओपनिंग होगी, ये मैंने कोई ख़ास बात आपको नहीं बतानी कि गैप अप ओपनिंग होगी, ये तो वैसे भी दिख रहा है। अब हम एफ आई डी आई का डाटा थोड़ा स्टडी कर लेते हैं। देखिए एफ आई तो लॉन्ग टर्म में काफ़ी पॉजिटिव है। एफ आई तो कल भी फोर थाउजेंड वन हंड्रेड का इंडेक्स लेकर गए थे, तो उन्होंने कुछ थोड़ा बहुत तो बेच दिया सिक्स थाउजेंड ट्वेंटी थ्री का, और बाकी अभी भी उनके पास है। मतलब आपको पता होगा कि जो कई दिनों से, पिछले चार पाँच दिनों से क्या हो रहा है, गेम हो रही है। गेम क्या हो रही है कि सिंगापुर NIFTY काफ़ी अप होती है, हम भी थोड़ा सा अप खुल जाते हैं, वहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आती है और हमारी जो मार्केट है वो नीचे आ जाती है। देखिए डेली इसकी ओपनिंग काफ़ी ऊपर हो रही है और उसके बाद मार्केट नीचे गिर जाती है। NIFTY में भी देख लीजिए डेली यही हाल है, डेली गैप अप ओपनिंग होती है, उसके बाद मार्केट नीचे आ जाती है। तो ये ड्रामा पिछले एक हफ्ते से चल भी रहा है। क्यों चल रहा है? क्योंकि अब फॉरेन इन्वेस्टर्स का इतना कब्जा हमारी मार्केट पर नहीं रहा। पहले काफ़ी अच्छा कब्जा था, जो चाहते थे वो होता था। दो हज़ार सात आठ में आपको याद है कि पी नोट्स का जब मामला आया था तो एक ही दिन में उन्होंने इतनी मार्केट गिरा दी थी, जिसे कहा जाता है कि ब्लड बाथ हुआ था, तो वो उस दिन ब्लड बाथ एक तरह से हुआ था, जो 700-800 वाला शेयर था वो बीस रुपये का रह गया था। तो वो ताकत थी एफ आई की, अब वो ताकत ख़त्म हो चुकी है, अब वो काफ़ी फंस चुके हैं। इसलिए भी वो सिंगापुर NIFTY को खूब खींचते हैं जब वो इंडेक्स फ्यूचर लेकर जाते हैं, क्योंकि अब रिटेल सेक्टर ज़्यादा हावी है, रिटेलर्स ज़्यादा हावी है, डी आई ज़्यादा हावी हैं, क्योंकि जो हम सोचते हैं तब मार्केट ऊपर जाती है, तब नहीं जब एफ आई सोचते हैं। तो ये चीज़ पिछले एक हफ्ते से दिख भी रही है बार बार, इसे इसके लिए कोई प्रूफ देने की कोई ज़रूरत भी नहीं है, ये दिख भी रहा है। तो अब एफ आई ऐसा खेल खेलते हैं कि पूरा गैप अप ओपनिंग होती है, वो प्रॉफिट बुकिंग कर लेते हैं, उसके बाद नीचे आ जाती है मार्केट। जो छोटे छोटे रिटेलर हैं जो बेचारे नहीं समझ पाते, और नेचुरल भी है, इसमें कोई इतनी वो नहीं है कि वो समझ नहीं पाते क्या बात है, वो ये तो नेचुरल सिस्टम है, इतनी गैप ओपनिंग होती है वो भी बाय कर लेते हैं, वो बाद में फंस जाते हैं। तो इन चीज़ों से बचने के लिए ही हम डेली वीडियो बनाते हैं। अब आप देखिए कि अब हमने करना क्या है। देखिए हम गैप अप ओपनिंग अगर होती है तो अगर तो देखिए 41,260 के ऊपर आए bank NIFTY तभी बाय करना, मत मतलब बाय नहीं करना। ये नहीं है कि आ, मैं अलग अलग लेवल बताऊंगा कहाँ का। अगर तो इस एरिया में खुले तब बाय कर लेना 41,000 के स्टॉप लॉस के साथ, 40,850 का स्टॉप लॉस लगाना, सॉरी 40,850 का स्टॉप लॉस लगाना है। ऊपर टारगेट रहेगा 41,329, 41,382, 41,455। अब एक चीज़ और बताता हूँ, और 41,548। अब करना क्या है, अगर तो देखिए इस एरिया में खुल गई मार्केट तो बिल्कुल भी हाथ नहीं लगाना आपने यहाँ पे खुलने पे, यहाँ से तो आएगी प्रॉफिट बुकिंग, मैं आपको पहले बता दूँ। इसे नीचे गिरने दो, इसे आने दो 41,200, 260 के आसपास, तब बाय करना है। ये नहीं कि एकदम से छलांग लगा देनी है कि चलो जी हम भी बाय कर लें, तो यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग आ जाएगी। अब मान लीजिए इसके भी ऊपर खुल जाती है, फिर क्या करना है, अगर 41,550 और 600 के ऊपर जाकर भी मार्केट खुल जाए तब आपने बाय क्या करना है, वो करना है इस लेवल के ऊपर 41,675, मतलब 41,700 या 675 के ऊपर ही बाय करना, उससे पहले नहीं। अगर यहाँ खुल भी जाए तो एक डिप आने की वेट करना, वो डिप कहाँ आना चाहिए, वापस 41,500 तक डिप आएगा तो उसे बाय करना, यहाँ तक डिप आना चाहिए। क्यों, मैं आपको समझाता हूँ कारण क्या है। देखिए 41,500 पर ज़बरदस्त कॉल राइटिंग है, और अगर गैप अप ओपनिंग खुलती है और अगर आपको दिखता है कि 41,500 पर पुट राइटर आ गया है और वो कॉल राइटर से ज़्यादा हो गया है, तब जाकर आपने ये स्टेप उठाना है बाय का, वरना स्टेप यहाँ पे नहीं उठाना। तो इस बात का आपने इस एरिया में ध्यान रखना है। और ऊपर के टारगेट क्या रहेंगे, 41,796 और 42,000। अगर अगर 41,500 के आप ऊपर आप खरीदते भी हो तो नीचे आपका स्टॉप लॉस क्या होना चाहिए, वो स्टॉप लॉस आपका जो रहेगा वो रहेगा 41,450। सिर्फ 50 पॉइंट का स्टॉप लॉस रखना, उससे ज़्यादा ना रखना। अगर 41,500 के आप ऊपर खरीदोगे भी तो ठीक है ना। और नीचे की ओर जो आप यहाँ पे बाय करोगे तो आपको स्टॉप लॉस बड़ा रखना पड़ेगा, क्योंकि ये यहाँ पे खुली गेम है, यहाँ पे बाय करेंगे लोग, जम कर बाय करेंगे, क्योंकि 40,000 पर इतना पुट राइटर, इतना कॉल राइटर नहीं है। अगर खुल गई मार्केट तो फटाफट 40,000 पे कॉल पुट राइटर आ जाएगा, ये तो पता ही है। तो यहाँ से आपने बाय करना है 40,850 के स्टॉप लॉस के साथ, और टारगेट मैंने आपको बता ही दिए। फाइनल टारगेट 42,090, 42,200 तक के आपको मिल सकते हैं। नीचे की ओर आपने पुट अब तभी बाय करनी है अगर आपको दिखे कि 40,770 तक टूट गया है, तब आपने 41,000 के स्टॉप लॉस के साथ 41,000 की पुट बाय कर लेनी है और नीचे टारगेट मिलेगा 40,690, 40,628 और 10 एम आई हमारा 40,577। तो इस, इस एरिए में आपने अपना प्रॉफिट बुक कर लिया। तो ये था हमारा bank NIFTY का ट्रेड सेट। डिप कौन सा बाय करना है, डिप देखिए अगर 40,500 तक कोई डिप मिलता है तब उसे बाय भी करना है, ये भी याद रखना है। जैसे 10 एम आए तो यहाँ पे बाय भी करना है और उसके बाद फोर, 40,400 के स्टॉप लॉस के साथ आपने इसे बाय कर लेना। ऊपर के टारगेट वापस आपको रिवर्स चलती मार्केट दिखेगी, क्योंकि सभी ये देख रहे हैं कि एक डिप आए तब बाय करें, क्योंकि मार्केट काफ़ी ऊपर जा चुकी है। और आपको याद होगा कि जो पी एस यू बैंक्स हैं वो काफ़ी भाग चुके हैं और अभी सिर्फ कोटक बैंक और H D F C bank ही है जो पीछे रह गए हैं, बाकी सारे बैंक भाग चुके हैं और वहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग आ रही है। तो ये भी कुछ कारण है कि bank NIFTY अब भाग नहीं रही। दूसरा जो मैंने आपको कारण बताया था कि पहले तो बाइडन साहब ने एक अटैक किया था यूएस सऊदी अरब पर कि नहीं कि अब मैं सारा रिजर्व वॉल निकाल दूंगा और सस्ता करूंगा। अब जो आर्म लॉबी है वहाँ की, जो मैंने बत, आपको बताया भी था कि कैसे आर्म लॉबी अपना असर छोड़ती है यूएस की मार्केट पर, यूएस के जो लीडरशिप है उस पर भी। तो राष्ट्रपति अब ठंडे से पड़ गए हैं कि इसलिए क्रूड फिर से बढ़ना शुरू हो गया। जब इस तरह की बातें बाहर आई, ये कोई न्यूज़ नहीं होती, ये अंदर की बातें होती हैं। तो ऐसी बातें जब बाहर आई तब ये क्रूड महंगा वापस हो गया। पहले तो क्रूड 90 से भी नीचे आ गया था, तो फिर से वापस आ गया 95 पे। तो ये भी वजह है कि bank NIFTY हमारी भाग नहीं रही। तो आइए अब हम आते हैं NIFTY की ओर। उससे पहले हम थोड़ा सा स्टॉक्स देख लें जो मैंने स्टॉक्स बताए थे। एक्साइड इंडस्ट्री 165 पे बाय किया तो 165 पे ही है। एम एंड एम अगर हमने इसे बाय किया 1290 पे तो 1311 एग्जैक्ट हमारा टारगेट हमें हासिल हुआ। और तीसरा स्टॉक था गेल। गेल को हमने 80 सॉरी, एक स्टॉक मैंने शायद मिस कर दिया, इसमें डिलीट हो गया है, तो आपको वो मैं कल को बता दूंगा, या मुझे अब याद भी नहीं है कौन सा स्टॉक हमने लिया था, शायद मुझसे ही डिलीट हो गया। तो कल के लिए जो तीन स्टॉक है वो ये हैं। सबसे पहले गेल, गेल को आपने 88 तक कोई भी डिप आए बाय करना है। ये मैंने पहले भी दिया था आपको कि अगर 88 क्रॉस हो गया तो हमने बाय करना है, ये मैंने लाइन लगाई थी पहले ही। तो 87 के स्टॉप लॉस के साथ टारगेट 89, 91, 91.50 और 93 तक के टारगेट आपको मिल सकते। दूसरा है सीमेंस। सीमेंस ने भी देखिए लगातार हेड एंड शोल्डर पैटर्न बना रहा है, तो कल इस एमा को भी इसने रिस्पेक्ट दी है 2864 को, 50 डेमा को, तो 2850 तक कोई भी डिप आए बाय कीजिए। 2830 का स्टॉप लॉस, टारगेट 2936, 2972, 3019 और 3068 तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। तीसरा जो स्टॉक है वो डीएलएफ। डीएलएफ मैंने पहले भी दिया, फिर से दे रहा हूँ कि कोई भी 375 तक डिप आता है तो बाय करते रहिए। 369 का स्टॉप लॉस और ऊपर टारगेट 391, 400, 407 और 413 तक के आपको मिल सकते हैं। ये सारे टारगेट हम कैसे निकालते हैं इसके बारे में आज भी मैंने एक नई वीडियो डाली है हार्मोनिक पैटर्न के बारे में, कि आप वहाँ पे सीख सकते हैं कि कैसे हार्मोनिक पैटर्न को ड्रा करना है, कैसे स्टॉप लॉस निकालने हैं, कैसे टारगेट निकालने हैं। तो इससे आपकी काफ़ी नॉलेज बढ़ेगी। तो उस वीडियो को भी देखना मत भूलिए, हार्मोनिक पैटर्न कैसे सीखें वो सारा कुछ मैंने बताया हुआ है। तो आइए अब हम आते हैं निफ्टी पर। उससे पहले हम देख लें थोड़ा सा इंडिया विक्स, ये काफ़ी ज़्यादा डाउन है। यही कारण है कि प्रीमियम में अब बिल्कुल भी इतना, मतलब कि जो लोग कॉल पुट खरीद रहे हैं इतना वो नहीं रही। मान लो हम कोई चीज़ 120 पे करते हैं, मुश्किल से 140 पे जा रही है, काफ़ी ज़्यादा वोलेटिलिटी गिर गई है। ये भी इतना भी अच्छा नहीं है, वोलेटिलिटी थोड़ी बढ़नी चाहिए। डॉलर इंडेक्स लगातार नीचे आ रहा है, तो ये हमारे रुपये के लिए अच्छा है। तो रुपया कम अब मजबूत होता चला जाएगा और हमारी मार्केट फिर पॉजिटिव जोन में रहेगी। और ट्रेजरी बॉन्ड यील्ड तो ना ही देखिए तो अच्छा है, ये हमारे लिए नेगेटिव है। एफ I D I का डाटा तो मैंने आपको समझा ही दिया है। तो आइए अब हम आते हैं निफ्टी पर कि निफ्टी में हमने करना क्या है। देखिए निफ्टी में मेरे मुंह से आप कितनी बार सुन चुके होंगे सत्रह आठ सौ चालीस, सत्रह आठ सौ चालीस, सत्रह आठ सौ चालीस। तो अब भी कल आपने <laughs> देखा होगा सत्रह आठ सौ चालीस से ही प्रॉफिट बुकिंग आई है, तो वो नहीं क्रॉस हुआ। तो आपने जैसे ही सत्रह आठ सौ चालीस के ऊपर जाए तभी निफ्टी को बाय करना है। वो लेवल आपने याद रखना है 17,840। जब तक ये नहीं निकलता, क्यों नहीं निकलता? ये निकलता नहीं है इसलिए कि 16 अगस्त का हाई भी सत्रह आठ सौ चालीस था और 21 सितंबर, 21 सितंबर का भी हाई सत्रह आठ सौ चालीस था। अब एक और निकल गया 28 अक्टूबर का हाई भी सत्रह आठ सौ चालीस है। तो ये निकलेगा तो एक अच्छा गुडनेस आएगी, गुड फील गुड आएगा फैक्टर NIFTY के अंदर। तो सत्रह आठ सौ की कॉल लेनी है सेवेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड की, और स्टॉप लॉस लगाना है सेवेंटी थाउजेंड एट हंड्रेड का ही। ऊपर टारगेट मिलेंगे seventeen thousand eight fifty, eight seventy eight, eight ninety five और nine fifty, nine fifty six तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं। अब सवाल उठता है कि आप कहोगे कि गैप अप ओपनिंग तो दिख रही है, उसके हिसाब से ही बताओ, तो वो भी मैं बताता हूँ कि आपने कौन-कौन सी गैप अप ओपनिंग बाय करनी है। ध्यान से देखना, अगर तो सत्रह आठ सौ चालीस इस एरिया मिले तो समझ लो मिठाई मिल गई है, खाने को खाइए, इंजॉय कीजिए, पर इतनी आसान नहीं होती स्टॉक मार्केट। या तो बहुत बड़ी गैप अप ओपनिंग खुल जाएगी, अगर यहाँ तो खुली सीधी अठारह या एटीन जीरो ट्वेंटी थ्री तो यहाँ से तो मार्केट नीचे आएगी। अब नीचे आएगी तो आपने करना क्या है, तो नेचुरल है कि सत्रह नौ सौ पर पुट राइटर आ जाएगा। अगर पुट राइटर वहाँ पे आ गया और कॉल राइटर से ज़्यादा हुआ तो आपने 17,950 तक कोई भी डिप आता है तो उसे बाय करना है। क्यों? क्योंकि 17,950 प्रीवियस एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है, तो इस डिप को फिर बाय करना है, वेट करनी है। अगर अठारह जीरो तीस के आसपास खुल गई मार्केट तो सत्रह नौ सौ पचास, नौ सौ छप्पन के आसपास बाय करना है और स्टॉप लॉस लगाना है। क्या लगाओगे? सत्रह आठ सौ पचास का बड़ा स्टॉप लॉस लगाना है हंड्रेड पॉइंट का। अगर मान लीजिए यहाँ खुलती है, अगर यहाँ खुल गई तो मतलब सत्रह नौ सौ पे पुट राइटर नहीं है, फिर वहाँ कॉल राइटर ही ज़्यादा आएगा अठारह हज़ार पर भी और सेवनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड, क्योंकि क्लियर होगा कि मार्केट थोड़ी एक डिप लगाएगी। तो आपने फिर उस डिप का वेट करना है। डिप कौन सा? सत्रह आठ सौ पचास, सत्रह आठ सौ अस्सी तक के डिप को बाय करना है। क्यों? क्योंकि इसका भी लो एटीन अगस्त का लो भी सत्रह आठ सौ सत्तर है और इसका भी लो सत्रह आठ सौ सत्तर है और इसका भी लो पंद्रह सितंबर का भी सत्रह आठ सौ सत्तर है। तो सत्रह आठ सौ पचास, सत्रह आठ सौ सत्तर तक कोई डिप आएगा तो यहाँ पे तो आपने बाय करना ही करना है। वो तो मैंने बताया ही हुआ है कि सत्रह आठ सौ के स्टॉप लॉस के साथ। तो ये फिर टारगेट आपको जो स्क्रीन पर है ये सारे आपको मिल सकते। तो ये था NIFTY का अपर साइड। अब आते हैं डाउन साइड पर कि डिप कौन सा बाय करना है। डिप तो देखिए बाय करना है सत्रह पाँच सौ तक का, कोई भी डिप आए सत्रह पाँच सौ से सत्रह छः सौ के आसपास तो उसे बाय कीजिए, क्योंकि टेन एम आई यहीं पर है। सत्रह पाँच सौ, सत्रह चार सौ पचास का स्टॉप लॉस रखना और ऊपर क्योंकि यहाँ पे फिफ्टी एम आई, ट्वेंटी एम आई सारा कुछ है, तो ये तो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है ही, तो इसमें कोई डरने वाली बात नहीं है। पुट आपने तभी लेनी है सेवनटीन थाउजेंड फोर फोर्टी टूटे तब आपने पुट ले लेनी है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड की, सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के स्टॉप लॉस के साथ। नीचे आपको टारगेट मिलेगा सेवनटीन थाउजेंड थ्री एटी फोर और सेवनटीन थाउजेंड थ्री फिफ्टी फोर तक के टारगेट आपको मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर फिफ्टी एम है तो फिफ्टी एम आई से रोक देगा गिरने से, तो यहाँ पर आपको पचास सौ पॉइंट मिल सकते हैं पुट। तो ये रहा हमारा complete trade setup for Monday. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you, धन्यवाद।